नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ मैं आपका आपके अपने ही परिवार परीक्षा अड्डा में। दोस्तों, आज हम जानेंगे राम जन्मभूमि से संबंधित 30 प्रश्नों को जो आपके पेपर में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए और अंत तक बने रहिए और उन 30 क्वेश्चन को याद कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, देर ना करते हुए वीडियो को हम प्रारंभ करते हैं। दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत करता हूं। अयोध्या राम मंदिर की ऊंचाई कितनी होगी? दोस्तों, सी ऑप्शन होगा इसका 161 फीट। अयोध्या राम मंदिर की ऊंचाई 161 फीट। दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, 1988 के नक्शे में अयोध्या राम मंदिर की ऊंचाई कितनी रखी गई थी? अभी दोस्तों आपने जाना 161 फीट थी, लेकिन क्वेश्चन आपसे पूछा है 1988, तो आंसर आप लगाएंगे दोस्तों यहाँ पर 141 फीट, 141 फीट। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर दोस्तों। अयोध्या राम मंदिर का निर्माण कौन सी कंपनी कर रही है? अयोध्या राम मंदिर का निर्माण कौन सी कंपनी कर रही है? आपका आंसर होगा B L N T. L N T का दोस्तों आप पूरा नाम ध्यान रखेंगे, Larsen and Toubro. Larsen and Toubro ध्यान रहेगा दोस्तों आपको। अगला क्वेश्चन, अयोध्या राम मंदिर के वास्तुकार, राम मंदिर के वास्तुकार का क्या नाम था दोस्तों? तो आप जानिए चंद्रकांत सोमपुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्री राम जन्मभूमि मंदिर का शिलान्यास किसने किया? बताएंगे दोस्तों आप, तो आपका आंसर होगा नरेंद्र मोदी, जो हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर हैं। श्री राम जन्मभूमि का शिलान्यास कब किया गया दोस्तों? कल के दिन यानी कि 5 अगस्त 2020 का ऐतिहासिक दिन हमारी भारत भूमि के लिए, और इसी दिन श्री राम जन्मभूमि का शिलान्यास हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या किस राज्य में स्थित है? आप सभी लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश। अयोध्या किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश। और मुझे गर्व है अपने अयोध्या वासी होने पर। अगला क्वेश्चन, अयोध्या किस नदी के किनारे स्थित है? अयोध्या किस नदी के किनारे स्थित है? सरजू नदी के किनारे स्थित है दोस्तों, बी ऑप्शन होगा आपका। नेक्स्ट, अयोध्या राम मंदिर में कितनी मंजिल होंगी? दोस्तों यहाँ पर गुंबद नहीं पूछ रहा है आपसे, आपसे कह रहा है कितनी मंजिलें होंगी। ध्यान देंगे दोस्तों आप, यहाँ पर आपसे ये पूछा है कि कितनी मंजिलें होंगी। हम करने वाले हैं तीस क्वेश्चन, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। तीन मंजिलें होंगी, तीन मंजिलें होंगी। ओके, question की ओर, अयोध्या राम मंदिर में पिलर की संख्या 212 से कितनी कर दी गई है? 212 से बढ़ाकर, मतलब पहले 212 थी, अब 360 कर दी गई है दोस्तों। अयोध्या राम मंदिर बनाने में कितने का खर्च आएगा? लगभग कितने का खर्च आना है? जान लीजिए दोस्तों, 300 करोड़, अप्रॉक्स 300 करोड़, यानी कि सी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट question, अयोध्या राम मंदिर बनाने में कितने साल लगेंगे? अयोध्या राम मंदिर बनाने में कितने साल लगेंगे? आप जान लीजिए दोस्तों, लगभग साढ़े तीन वर्षों का समय लगेगा, लगभग साढ़े तीन वर्षों का समय लगेगा। अगला क्वेश्चन, अयोध्या विवाद कितने एकड़ जमीन पर था? अब देखिए अयोध्या विवाद की बात कर रहा है यहाँ पर, तो आपका आंसर होगा 2.77, 2.77। नेक्स्ट, अयोध्या विवाद में लगातार कितने दिनों तक सुनवाई चली? ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट question है। अयोध्या विवाद में लगातार कितने दिनों तक सुनवाई चली? आंसर होगा 40 दिनों तक, बी ऑप्शन लगा लीजिए आप। नेक्स्ट, अयोध्या विवाद का फैसला कितने जजों की बेंच ने सुनाया? ध्यान से, कितने जजों की बेंच ने सुनाया? तो 5 जजों की बेंच ने सुनाया, जिसके प्रमुख थे रंजन गोगोई महोदय। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या विवाद का फैसला सुनाने में शामिल जजों में न्यायाधीश रंजन गोगोई और न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ के अलावा 3 जज कौन थे? सामने लिखे हुए हैं आपके एस ए बोबड़े, अशोक भूषण और आपके सी ऑप्शन अब्दुल नजीर। ये तीनों ही जज इसमें शामिल थे, तो यहाँ पर आप उपयुक्त सभी कह दीजिए। अयोध्या विवाद के फैसले में मस्जिद के लिए कितनी जमीन दी गई? दोस्तों ये भी एक अच्छा क्वेश्चन बन जाता है कि मस्जिद को 5 एकड़ जमीन दी गई, आप जानते रहिए दोस्तों, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या विवाद का फैसला किसके पक्ष में आया? अयोध्या विवाद का फैसला किसके पक्ष में आया? बताएंगे दोस्तों आप, राम जन्मभूमि न्यास के पक्ष में आया दोस्तों, राम जन्मभूमि न्यास के पक्ष में। अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना अंतिम फैसला कब सुनाया? अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना अंतिम फैसला कब सुनाया? आपका आंसर होगा दोस्तों 9 नवंबर सन 2019, यानी कि बी ऑप्शन। ठीक है दोस्तों, 9 नवंबर सन 2019, बी ऑप्शन पे आप टिक लगाएंगे। नेक्स्ट, अयोध्या का प्राचीन नाम क्या था? अयोध्या का प्राचीन नाम, देखिए प्राचीन नाम जस्ट पहले का नाम पूछ रहा है, फैजाबाद, फैजाबाद याद रखेंगे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, ये इस क्वेश्चन का आंसर मुझे लगता है सभी को पता है, योगी आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? आप सभी को पता है आनंदीबेन पटेल, आनंदीबेन पटेल, यानी कि आपका यहाँ पर कौन सा आंसर सही होगा? तो आप कहेंगे कि ए आंसर सही होगा। समझे दोस्तों।
चलिए बढ़ते हैं आगे। अयोध्या स्थित मस्जिद का क्या नाम है? दोस्तों सभी लोग जानते हैं कि जब राम जन्मभूमि तोड़ी गई थी तब वहां पर बाबरी मस्जिद का निर्माण हुआ था और बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? मीर बाकी ने। नेक्स्ट, जिस वर्ष बाबरी मस्जिद को गिराया गया उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? दोस्तों यहाँ पर सी ऑप्शन होगा आपका पीवी नरसिम्हा राव। नेक्स्ट, बाबरी मस्जिद को कब गिराया गया? बताएंगे दोस्तों आप, इसका सी ऑप्शन होगा 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को बाबरी मस्जिद को गिराया गया। नेक्स्ट, बाबरी मस्जिद को किस वर्ष बनाया गया था? बाबरी मस्जिद को किस वर्ष बनाया गया था? दोस्तों आपका आंसर होगा उन्नीस सौ बानवे में मस्जिद गिराई गई थी, लेकिन बनाया कब गया? तो 1528 में। किसके द्वारा? मीर बाकी के द्वारा दोस्तों, मीर बाकी के द्वारा। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। देखेंगे दोस्तों आप, बाबर के आदेश पर बाबरी मस्जिद को बनाने वाला सेनापति कौन था? बताइए दोस्तों। मीर बाकी। मैं आपको बार बार बता रहा हूं दोस्तों, मीर बाकी। 1940 से पहले बाबरी मस्जिद को अन्य किस नाम से जाना जाता था? दोस्तों मस्जिद जन्म स्थान, मस्जिद ए जन्म स्थान के नाम से जाना जाता था। मस्जिद ए जन्म स्थान के नाम से जाना जाता था दोस्तों। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बाबर भारत कब आया था? बाबर भारत कब आया था? बताएंगे दोस्तों आप 1526 ईस्वी में बाबर भारत कब आया था? 1526। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाबर की मृत्यु कब हुई थी? आंसर होगा दोस्तों इसका 1530, 1530। दोस्तों ये आज की क्लास के हमारे 30 क्वेश्चन कंप्लीट हो रहे हैं यहाँ पर। दोस्तों आपको क्लास कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में लिखकर, और अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अपने परिवार, आपके अपने परिवार परीक्षा अड्डा सफलता का कोई shortcut nahi को तुरंत ही सब्सक्राइब करें और अगली नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन का बटन ज़रूर से ज़रूर प्रेस करें। ठीक है दोस्तों, जय श्री राम। और इसी के साथ मैं अपनी क्लास आज की यहीं रोकता हूँ। जय हिंद, जय भारत।